Hello guys, I hope you are well. Guys आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 67। चैप्टर चल रहा है हमारा admission of a partner, और ये क्वेश्चन आपको मिलेगा T.S. GREWAL के लेटेस्ट एडिशन 24-25 एडिशन में। ये क्वेश्चन मिलेगा आपको पेज नंबर 4.111 पर। ठीक है दोस्तों, so let's start question number 67 for admission, page number four point triple seven triple one T.S. GREWAL। देखो क्या बोला है, Sunaina and Tamanna are partners, दो partners है Sunaina and Tamanna, in a firm sharing profits and losses in the ratio of three to two. Sunaina और Tamanna का PSR क्या है? Sunaina ratio Tamanna is equal to three to two. Their balance sheet was as on 31st March 2020. Capital account से Sunaina 60,000, Tamanna 80,000. Current accounts है Sunaina 10,000 and Tamanna 30,000. देखो यहाँ पे फिक्स कैपिटल मेथड है, ठीक है। जनरल एंट्रीज करते समय हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि there is a fix capital method, तो जितने भी एडजस्टमेंट होंगे सब किससे होंगे? करंट अकाउंट से होंगे, because capitals are fixed. Now general reserve 1,20,000, workman compensation reserve 50,000, creditors हैं 1,50,000, plant and machinery 1,20,000, land and building 1,40,000, debtors 1,90,000, provision 40, stock 40,000, cash 30,000, goodwill 20,000. देखो टोटल है बैलेंस शीट का 5 lakhs. They agree to admit Pranav into partnership for 1/5 share of profits. Pranav आया 1/5 के लिए, ठीक है, on 1 April 2020 on the following terms. देखो सबसे पहले टर्म्स क्या है, ऑल डेटर्स आर गुड। देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बोला ऑल डेटर्स आर गुड, मतलब यहाँ पे कोई अमाउंट नहीं है, बट ये एक सिर्फ हमें एक हिंट देता है। ऑल डेटर्स का गुड का मतलब है प्रोविजन इज नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। जो प्रोविजन बना हुआ है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हमारे पास 40,000 का, this provision is not required, ठीक है। तो this is hint that all debtors are good, it means provision is not required. हमें बिना बोले एंट्री करनी है इसकी, ठीक है। Next, value land and building to be increase to 1,80,000। देखो अभी लैंड एंड बिल्डिंग कितनी है, 1,40,000, और हमें इसको इंक्रीज करके कहाँ तक ले जाना, 1,80,000 तक लेके जाना, मतलब 40,000 हमें उसको इंक्रीज करना और, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, value of plant and machinery to be reduce by 20,000। 20,000 से कम करना है। अभी प्लांट एंड मशीनरी 120 और उसको कम करके किस पे लाना है, अ, 1 लाख पे लेके आना है। तो 20,000 हमें क्या करना है, 20,000 हमें रिड्यूस करना है, ठीक। सो ये हो जाएगा। Next, the liability against workman compensation reserve is demand, determined at rupees 20,000 which is to be paid later in the year. देखो इसका हमें प्रोविजन बनाना है, प्रोविजन फॉर वर्कमैन कंपनसेशन, एक लाइबिलिटी क्रिएट करनी है क्योंकि हमें पेमेंट करना है वर्कमैन कंपनसेशन का।
तो 20,000 की लायबिलिटी क्रिएट करनी है और 50,000 हमारा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है हमारे पास, तो 50 में से 20 की लायबिलिटी क्रिएट कर देंगे, बचाओ 30,000 क्या करेंगे, partners के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Anil to whom 40,000 were payable. देखो अनिल हमारा क्रेडिटर है, so Anil to whom the 40,000 were payable already included in the above creditors drew a bill of exchange for 3 months which was duly accepted. हमने क्या किया, अनिल ने एक बिल ड्रॉ किया था, हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया, तो अनिल हमारे क्रेडिटर कम हो जाएगा और एक बिल्स पेएबल बढ़ जाएगा हमारा, ठीक है। Pranav to bring capital in rupees 1 lakh and 10,000 as a premium for goodwill. Capital लाएगा और गुडविल का अमाउंट लाएगा 10,000 Pranav, ठीक है, कैश में। नाउ हमें करना है जर्नलाइज द ट्रांजैक्शंस, हमें ट्रांजैक्शंस की जर्नल एंट्रीज करनी है। इस क्वेश्चन में ना तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, ना कोई partners कैपिटल अकाउंट बनाना है, हमें सिर्फ यहाँ पे partners सॉरी जर्नल एंट्रीज करनी है। हमें सिर्फ जितनी भी जर्नल एंट्रीज है, जितने ट्रांजैक्शन सबकी जर्नल एंट्रीज करनी है। देखो सबसे पहला, सबसे पहले जो पीएसआर है वो है थ्री टू टू Sunaina और Tamanna का। Pranav आया 1/5 के लिए, तो पहले हम कैलकुलेशन कर लें न्यू पीएसआर की और सेक्रीफाइसिंग रेशियो की। Sunaina ratio Tamanna, the old ratio is three is to two and Pranav entered for 1/5, ठीक है दोस्तों। अब अगर Pranav 1/5 के लिए आया तो बचा कितना, 4/5। 4/5 कैसे आया, हमने 1 में से 1/5 माइनस कर दिया, Pranav का अलग निकाल दिया, तो बचा 4/5। ये 4/5 में से किसको मिलेगा रेशियो, Sunaina और Tamanna को मिलेगा, ठीक है। अब पता नहीं किस रेशियो में मिलेगा, तो हम ये अज्यूम करेंगे थ्री टू टू में ही मिलेगा, ठीक है। ये हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, 4/5 को डिवाइड कर देते हैं थ्री टू टू में, तो that is 3/5 4/5 into 2/5, so it comes 12/25 and it comes 8/25। ये हो गया Sunaina और Tamanna का नया रेशियो। तो Sunaina ratio Tamanna ratio Pranav is equal to 12 ratio 8 ratio, ये 1/5 है, इसको 25 डिनोमीटर, देखो इन दोनों का डिनोमीटर 25 है, तो इसका डिनोमीटर 25 कैसे बना है, ऊपर भी 5 से मल्टीप्लाई कर दें न्यूमरेटर को और डिनोमीटर को भी 5 से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये हो जाएगा Sunaina ratio Tamanna ratio Pranav is equal to twelve is to two is to twelve is to eight is to five, ठीक है। अब सेक्रीफाइसिंग रेशियो हमें दे नहीं रखा है, कौन सेक्रीफाइस कर रहा है, Sunaina और Tamanna, ठीक है। तो Sunaina और Tamanna अगर सेक्रीफाइस कर रहे हैं और हमें दे नहीं रखा, तो हम ये एज्यूम करेंगे कि जो उनका ओल्ड रेशियो है वही Sunaina और Tamanna का सेक्रीफाइसिंग रेशियो है। This is sacrificing ratio. हमें रिक्वायर्ड क्यों है सेक्रीफाइसिंग रेशियो, क्योंकि जब हम गुडविल कैलकुलेशन करेंगे तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो हमारे लिए काम आएगा। तो ये कैलकुलेशन हो गई पीएसआर की, ठीक है। अब हमें जर्नल एंट्रीज करनी है।
सबसे पहले बैलेंस शीट के कुछ ऐसे आइटम्स हैं जिनकी हमें जनरल एंट्री बिना बोले करनी है, ठीक है दोस्तों। तो बैलेंस शीट का सबसे पहला कौन सा आइटम है जिनकी एंट्रीज हमें बिना बोले करनी है, वो है जनरल रिजर्व। जनरल रिजर्व 1,20,000 का हमें इससे डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। तो हम सबसे पहली जनरल एंट्री करते हैं जनरल रिजर्व की। See this first entry will be, यहाँ पे मैं डेट डाल देता हूँ 31 मार्च 2020, ठीक है। First entry will be for general reserve. General reserve write off करना है, general reserve account debit, I am writing in the short form, general reserve account debit 1,20,000, और जनरल रिजर्व हमेशा डिस्ट्रीब्यूट होगा ओल्ड रेशियो में, तो यहाँ पे लिख देंगे to Sunaina's capital account, sorry यहाँ पे आएगा current account, because we are we are having the current account, so current account सारी एंट्रीज करंट अकाउंट में आएगी, ठीक है। So Sunaina's current account to Tamanna's current account, capital account fix रहेगा, ठीक है दोस्तों, सारी एंट्रीज करंट अकाउंट के थ्रू जाएँगी। To Tamanna's current account being general reserve distributed in old ratio, ठीक है। एक छोटा सा नरेशन लिखना होता है एग्जाम में। अब 1,20,000 को हमें किस रेशियो में डिवाइड करना है, थ्री टू टू में डिवाइड करना है। तो 1,20,000 जस्ट होल्ड में कर लेता हूँ एक बार कैलकुलेटर से, 1,20,000 divide by five into three, it comes 72,000, and इसका अगर 72 है तो उसका हो जाएगा forty two thousand, forty eight thousand, sorry ये हो गया 48,000। दोनों partners को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया हमने जनरल रिजर्व का अमाउंट, एंट्री कर दी हमने, फर्स्ट जनरल एंट्री हो गई। अब नेक्स्ट हमारी जनरल एंट्री देखो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की, ये जनरल एंट्री हो गई, इसको टिक कर दो, ठीक है। एग्जाम में याद रखो हमेशा बैलेंस शीट आइटम है, इसको टिक कर दो। अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की बात करते हैं, 50 का दे रखा है और हमें प्रोविजन बनाना है 20,000 का, तो हम एक एंट्री पास करेंगे सीधे यहीं पे कर देता हूँ 31 March 20, workman compensation reserve account, sorry यहाँ नहीं करता हूँ, थोड़ा किचपिच हो जाएगा, I will write on this side, 31 March 20 workman compensation reserve account debit, reserve को डेबिट कर देंगे, रिजर्व इज 50,000, टू प्रोविजन बनाना हमें, to provision for workman compensation, हमें लाइबिलिटी क्रिएट कर देनी है, रिजर्व में से पैसा निकाल के लाइबिलिटी में डाल देना है, एक एंटिसिपेटेड लाइबिलिटी क्रिएट हो जाएगी 20,000 की। अब बचा हमारे पास 30,000, वो 30,000 हम क्या करेंगे, ओल्ड partners में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, Sunaina और Tamanna में। तो to Sunaina's capital account, sorry current account, to Sunaina's current account and to Tamanna's current account, ठीक है। सारी एंट्रीज करंट अकाउंट में होगी दोस्तों, याद रखना, because fix capital method है, ठीक है। यहाँ पे लिखो being workman compensation reserve treated, हमने ट्रीटमेंट कर दिया तो ट्रीटेड लिख दो, ठीक है। इसको थ्री टू टू में डिवाइड कर दो, 50 में से 20 गया 30, 30 डिवाइड बाय फाइव, थ्री टू टू में डिवाइड करना हमें, ठीक है। थर्टी थाउजेंड बचा हुआ उसको, तो six thousand, six into three eighteen thousand and six into two, six thousand into two is twelve thousand. ये हो गया डिस्ट्रीब्यूट, ठीक है। Workman compensation reserve complete, balance sheet के दोनों आइटम्स कंप्लीट हो गए दोस्तों, ठीक है। अब बैलेंस शीट एनालिसिस के बाद अब आता है हमारे पास रीवैल्यूएशन का part. All debtors are good, जितने भी डेटर्स हैं वो गुड है, मतलब हमें डेटर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, प्रोविजन की रिक्वायरमेंट नहीं है, सॉरी। तो हम क्या करेंगे, प्रोविजन को डेबिट करके रीवैल्यूएशन क्रेडिट कर देंगे, हमारा फायदा हो रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी को एक एंट्री करेंगे हम लोग, provision for doubtful debts account debit, provision for doubtful debts account debit, provision को डेबिट कर दिया। Forty thousand provision is not now required, तो उसको डेबिट कर दिया, ठीक है। अब हमारे पास और भी एंट्रीज देख लेते हैं जो हमारा फायदा हो रहा है, जिनमें value land and building to be increase to rupees one lakh eighty thousand. हमें value land and building बढ़ानी है तो हम एंट्री करते हैं land and building account debit, इसी में कंबाइन एंट्री कर देते हैं हम लोग। रीवैल्यूएशन जहाँ पे क्रेडिट हो रहा है उसकी कंबाइन एंट्री कर देते हैं, land and building account debit, ठीक है, land and building account debit that is forty thousand, ठीक है। वन फोर्टी से, अ, वन एट्टी तक लेके जाना है। टू रीवैल्यूएशन अकाउंट, यहाँ पे हमारा फायदा हो रहा है तो हम लोग रीवैल्यूएशन को क्रेडिट कर देंगे, टू रीवैल्यूएशन अकाउंट एटी थाउजेंड, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे being provision debited and land and building value increased, land and building value increased, इसकी वैल्यू को हमने इंक्रीज कर दिया, ठीक है। ये हो गया रिवैल्यूएशन प्रॉफिट। अब देखो नेक्स्ट आइटम देखते हैं, जो जो आइटम होगा उन पर टिक लगाते जाओ, एग्जाम में भी ऐसा करो, आप भूलोगे नहीं कुछ भी। Value of plant and liability for workman compensation हो गया है, ठीक है। Value of plant and machinery be reduced by twenty thousand, plant and machinery की वैल्यू को कम करना है, और भी देख लेते हैं कहीं पे रिवैल्यूएशन डेबिट हो रहा है, बस यही आइटम है तो इसको टिक लगा देते हैं और value of plant and machinery को डेबिट कर देते हैं, ठीक है। तो entry will be thirty first March twenty, revaluation account debit, revaluation को यहाँ पे डेबिट कर देंगे, ठीक है। Revaluation account debit, twenty thousand to plant and machinery, to plant and machinery account twenty thousand. ये हमने क्या किया, प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू को कम कर दिया, ठीक है। Being value of Plant and machinery reduced by 20,000, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं बाय रुपीज़ 20,000। ये हो गया नरेशन, प्लांट एंड मशीनरी कम कर दिया हमने, ठीक है। और रिवैल्यूएशन के आइटम्स हैं नहीं, अब हमें लगता है रिवैल्यूएशन के आइटम खत्म हो गए, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, रिवैल्यूएशन का जो बैलेंस आएगा उसको हम कैरी करके उसकी जर्नल एंट्री पास करेंगे। अब देखो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है, देखो आप यहाँ पे, यहाँ पे हमने रीवैल्यूएशन को क्रेडिट किया है कितने रुपए से, 80,000 से। तो देखो आप रीवैल्यूएशन को क्रेडिट कर रहे हो 80,000 से, ठीक है, और यहाँ पे आपने रीवैल्यूएशन को डेबिट किया है, ये डेबिट हो रहा है 20,000 से, ठीक है, ये हो गया। अगर आप इनका नेट बैलेंस निकालोगे डेबिट और क्रेडिट का, तो आपके पास आएगा क्रेडिट 60,000, मतलब रीवैल्यूएशन प्रॉफिट है, क्रेडिट में पड़ा है क्रेडिट 60,000। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो 60,000 का प्रॉफिट है partners में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड partners में, Sunaina और Tamanna, नए partner को नहीं मिलेगा। तो रीवैल्यूएशन क्रेडिट में आपके पास, अब क्या करो, रीवैल्यूएशन को डेबिट कर दो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, क्योंकि रीवैल्यूएशन क्रेडिट में पड़ा है। तो revaluation account debit on 31 March 20 to Sunaina's current account, current account में जाएगा, and to Tamanna's current account, ठीक है। ये हो गया 60,000 का रीवैल्यूएशन प्रॉफिट था जो हमने डेबिट कर दिया, और इसको थ्री टू टू में डिवाइड कर देते हैं, तो 60,000 divided by 5 into 3, it comes 36,000 and 24,000। ये हमने रीवैल्यूएशन प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है, Sunaina और Tamanna के बीच में, बीइंग रीवैल्यूएशन प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है। ये हो गया हमारा रिवैल्यूएशन प्रॉफिट का, ठीक है, रिवैल्यूएशन का पार्ट कंप्लीट हो गया हमारा। अब हम देखते हैं हमारे पास, देखो अब हमारे पास बेसिक पार्ट है, देखो लाइबिलिटी हो गया, वर्कमैन कंपनसेशन, ऊपर के चार पॉइंट हो गए ए बी सी डी, ये चारों पॉइंट्स हो गए। अब ई पॉइंट पे आ जाते हैं। Anil to whom 40,000 were payable already included in above creditors drew a bill of exchange for 3 months which was duly accepted. देखो अनिल हमारा क्रेडिटर है, ठीक है, यहाँ पे एक क्रेडिटर है 1,50,000 में 40,000 का क्रेडिटर है अनिल, ठीक है। अनिल को हमने बिल पेएबल दे दिया, मतलब उसने बिल ड्रॉ किया हमारे ऊपर, हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया, तो हमें एंट्री करेंगे बिल एक्सेप्टेंस की। अनिल हमारा क्रेडिटर है, उसको डेबिट कर देंगे। Anil is now no more a creditor because we have got the bill of exchange. तो अनिल अकाउंट डेबिट या creditor account debit to bills payable. Bills payable हमारी नई लाइबिलिटीज को क्रिएट कर देंगे और यहाँ लिख देंगे to bills payable account. It is 40,000 and 40,000, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे बीइंग Bills payable accepted, that's it, छोटा सा लिख दो, बीइंग बिल्स पेएबल एक्सेप्टेड। ये हो गया हमारा एक और आइटम क्लियर, ठीक है। क्रेडिटर वाला हो गया पार्ट। अब हम देखते हैं E point complete. F point, Pranav bring capital in cash 1 lakh and 10,000 for premium for goodwill. तो ठीक है, एक एंट्री और करेंगे, जो कैश आ रहा है 31 मार्च 2020 कैश आ रहा है, कैश अकाउंट डेबिट। अच्छा देखो कैश कैसे आ रहा है, बैलेंस शीट एनालिसिस करो कि कैश में पैसा लेना है बैंक से ले, बैंक के फॉर्म में लेना है। बैलेंस शीट में सिर्फ कैश दे रखा है, तो हमें सिर्फ जो भी जनरल एंट्री होगी कैश या बैंक से रिलेटेड वो कैश के फॉर्म में ही होगी, ठीक है। तो cash account debit, total cash आ रहा है 1 लाख तो कैपिटल का और 10,000 गुडविल का, ठीक है। टू अनिल्स कैपिटल अकाउंट, ये पैसा तो अनिल के कैपिटल अकाउंट में जाएगा, फिक्स कैपिटल है, तो to Anil's capital account 1 lakh. और यहाँ पे लिखेंगे to premium for goodwill account, ये पैसा क्रेडिट हो जाएगा प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट में, to premium for goodwill account, sorry ये हो जाएगा 1 lakh and this will be 10,000। ये हो गया हमारा कैपिटल का, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं being capital and goodwill brought, goodwill brought in by Anil, brought in by Anil, ठीक है। अब ये जो प्रीमियम फॉर गुडविल का पैसा आया है ये किसे मिलेगा, Sunaina और Tamanna को मिलेगा इनके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। उनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो सेम था थ्री टू टू, तो हम एंट्री करेंगे premium for goodwill account debit, premium for goodwill account debit to Sunaina's current account, current account में जाएगा, कैपिटल अकाउंट में कुछ भी हिट नहीं करेगा बिकॉज कैपिटल फिक्स्ड है। To Tamanna's capital account, sorry current account, to Tamanna's current account, ठीक है। तो इट इज 10,000, हमें three to two sacrificing ratio में डिवाइड करना है, sacrificing ratio is also three to two, ठीक है। तो it will be 6,000 and 4,000। हम यहाँ पे लिखेंगे being premium for goodwill distributed in sacrificing ratio, distributed in sacrificing ratio. ये हो गया हमारा प्रीमियम फॉर गुडविल का एंट्री। तो गाइज यहाँ पे आके अब हमारी सारी एंट्रीज कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। हमें इस पूरे क्वेश्चन में जनरल एंट्रीज करनी थी, हमने रिवैल्यूएशन का बैलेंस निकाल के उसकी एंट्री भी पास करी और partners को रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट दे दिया। जनरल रिजर्व हमें क्लियर कर दिया, वर्कमैन कंपनसेशन क्लियर हो गया, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स और लैंड एंड बिल्डिंग को बढ़ा दिया। रिवैल्यूएशन प्रॉफिट है, ये रिवैल्यूएशन लॉस है, तो टोटल जितना रिवैल्यूएशन प्रॉफिट आया वो हमने partners को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया थ्री टू टू में। अनिल एक क्रेडिटर था, उसको बिल्स पेएबल में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। कैश आया, अनिल कैश लेके आया, वो भी हमने डेबिट कर दिया और प्रीमियम फॉर गुडविल की एंट्री कर दी, ठीक है दोस्तों। तो जितनी जनरल एंट्रीज हो सकती है हमारी, हमने वो सारी की सारी जनरल एंट्रीज इस क्वेश्चन में कंप्लीट कर दी। सो आई बिलीव दैट कि ये क्वेश्चन पूरा हमारा कंप्लीट हो गया यहाँ पे। Thank you guys, good bye.